Hello friends, welcome back to our Node Monitor channel. आज हम Flutter का और एक छोटा सा वीडियो देखेंगे जिसमें Flutter का फीचर्स क्या है पहले जान लेते हैं, फिर हम धीरे-धीरे आगे बढ़ेंगे। तो Flutter एक multi platform mobile app development framework है, ठीक है। तो Flutter एक क्या है, एक फ्रेमवर्क है, right, it's not a language. तो ये कौन सा लैंग्वेज यूज कर रहा है? डार्ट बोल के एक लैंग्वेज है, D A R T, Dart language use करता है Flutter. Is it open source? Answer is yes, it is open source. अभी ओपन सोर्स का जमाना है। तो ये क्रॉस प्लेटफॉर्म होने से क्या फ़ायदा है? दैट मीन्स, uh, हम इसमें Android एंड iOS दोनों के लिए हम डेवलप कर सकते हैं। तो इसमें आपका मन में आ सकता है वेदर इट इज़, uh, परफॉर्मेंस कैसा है। अगर हम एक चीज़ में करेंगे, हो सकता है नेटिव Android हो या फिर Swift में iOS के लिए करें, सो कोई परफॉर्मेंस इशू तो नहीं आएगा? बिल्कुल नहीं, it is very great performance है उसका। तो क्रॉस प्लेटफॉर्म होने से फ़ायदा क्या है कि टेस्टर, टेस्टिंग के लिए अच्छा है, टेस्टर लोगों के लिए अच्छा है कि एक, एक प्लेटफॉर्म में चेक कर दिया तो दूसरे में चेक करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसका ऑफिशियल वेबसाइट कौन सा है? Flutter dot dev, D E V. तो Flutter डॉट डेव इसका ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। तो अगले वीडियो में हम Flutter को इंस्टॉल करेंगे एक विंडोज सिस्टम में। तब तक के लिए take care, and if you have not subscribed please subscribe our channel. Thank you.